हेलो आज हम लोग इक इंपोर्टन टर्पिक क्लास लाइवित का वेक्टर अंड रिसेश लेंगे जैसे कि शूटी क्लासे से पड़ा रखता है कि कॉंटिटी जी होती वो दो टाइप जी होती नमबर वन इस्केलर कॉंटिटी नमबर तू वेक्टर कॉंटिटी या भी राजियां जिनको उनुता वेक्ट करने के लिए परिमान के साथ दिसा की आवसकता नहीं होती उनको हम इस्केलर कॉंटिटी पहते हैं जैसे मास लेंज जबकि डेक्टर कॉंटिटी बेक्वांटिटी होती जिनको फुली रिप्रजेंट करने के लिए परिमान तो जरूरत होती है साथ में दिसा की जावसकता होती जैसे इसकी लिए कहें हैं जाम पर फोर्स आप यहां पर इसको रिप्रजेंट कैसे करें तो बेक्टर कॉंटिटी इसको रिप्रजेंट करने के लिए ग्रापिकल मेंथड जो है उसमें हम लोग इस तरीके से अलेक हमने करदी ये ले लिए लिए अब इसमें हम रेपेजेंट करना है पॉर्स पाइब निटन इसमें दो चीह देखनी होगी एक टेस्का परिमार परिमार कितना है इसमें 5 है ऑग नूतन को और पोर्ज का डायेасन ही हो वजेसे इसमें डायेख्षिन बताये का माहनों रियोगे इसको हो रिया है सब्सक flick करने के लिए कि एक लाइंट ड्रॉब करेंगे जिसकी लेंथ 5 cm रखी इसका कारण किए 5 cm से लिया गया यदि हम एक न्यूटन को एक सेंटीमीटर से रपजेंट करें तो हम 5 cm की लैंट रोख करेंगे और इसका डारेक्शन जो दिखाएंगे वह इस की दरब दिखाएंगे जैसा कि हम नों जानते हैं इस्ट वेस्ट नौर्थ साथ डारेक्शन जो है हमें सब्सक्राइब दिखाएंगे इस प्रिकार न दिखा कि ग्राफिकल में फोर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए हम ने एक एरो बनाए जिसकी लेंथ इसके बैगनिटिव यानी परिमाल को बता रहेंगे और इसका है इसक परिमालिस को एक अब जरूरत इस चीत की भी पढ़ती है साथ में कि हम यदि चाहें कि वेक्टर क्वांटिटी इसको इनमें एनलेसे कैसे की है यानि इसको कैसे जोडा जाए कैसी घटा जाए कैसे बुणा किया जाए इनके लिए समझने के लिए दो तरीके रहते एक तो य जाए नियूटनिक आया है तो इसका डारेक्शन जो दिखाया जारा है इस तरीके से ऐसा है जानि इस्ट बेस्ट है अब इसके अगर हम कंपोनेंट करना चाहें जिसके हैड से पहले एक सेक्सिस परिपर्पेंड उकर डालेंगी और जहां पर ये इसको कट करेगा वहां पर इसके बेक्टर गुना देंगे तो ये वेा हैक्स हो गया है यहां पर इसका किसी परिकार से जाए तक फुम के ये तес उस पर बर्भी यादि में पर हैंट suspension तोहीं प्राक्त कुगो हो जाएगा इस प्रिकार से हम नहीं दीखा है कि यह स्कौनेंटन्न गेंट करनें तो हम देखने कि वैक्तर एक्क मैं अधर शी हो है यह इसके इसको कहा जाएगा यह इसकी प्रेंट को इनुट व्याइटन के रूप में कैसे हैं इसको समझने पिए अब fx का unit vector जो होता वो i cap रहता है f y का unit vector जो होता वो j cap होता है fz का unit vector जो होता वो kz इस प्रकार से देखेंगे कि इसमें इसका परिमाण जो है fx है वो इनको इहां पर i cap आ जाएगा जो कि इसका unit vector x axis की direction अब इहां पर ऐसी आएगा f y और j cap प्लस इहां पर आगा f z और p इस परिकार से इसी भी vector की components प्लस होता है अब दो या दो से जादे vectors को आपस में कैसे जोड़ें इसके लिए मान लिया एक vector a है जिसके component kx ay a z प्लस ay a z प्लस z ऑद पर आज़्स्य पर जाट से और जेगर ब्यक्तर पॉपी हम लेए इसके unit vector की पॉँनेंट्स देते जाए थेemb अब इन दोनों वेक्टर को अगर मैं एक करना है तो इसे जीकाप करीव अगर दोनों परिमाण भी स्बीका करके कि इंटु आई करेंगे बादी ऐसे जेकर के रिए एवाई प्लस दीवाई प्लस एसी एजेड प्लस बीजेड इस परिकार से हम दो वेक्टर्स को आपसे हैड कर सकते हैं अब सब्सेक्ट कैसे करें तो इसके लिए प्लस एक एवाई माईनस फीजेड प्लस एजेड माईनस बीजेड इस परिकार से हम दो वेक्टरों को जोड सकते हैं जो बना करने वाला तरीका है वो तरदे हैं कि अधिक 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 अधिक